हेलो फ्रेंज वेलकम टू न्यू ब्लॉग दोस्तो आज का बला बहुत ही ग्यानवर्दक होने वाला है क्योंकि यह आप सामने जो देख रहे हैं इसको आप पहचान नहीं पाएंगे कि यह है क्या वैसे कोई भी बंदा मेरा जो फ्रेंड देख रहा है वो कमेंट करके बताए कि यह है क्या इतना बड़ा सारा आप देख रहे हैं यह कुमड़ा नहीं है कुमड़ा मत समझेएगा कि यह कुमड़ा है अभी इसको मेरे ख्याल से 99% लोग तो नहीं बता पाएंगे कि यह क्या है यह दोस्तो अभी जो आप तर्बूज खा रहे हैं गर्मियों में यह तर् अभी तो मेरे को लगता है कि खाना तदूर देखा भी नहीं होगा, अभी आप तक हम इसको काट कर दिखाते हैं कि यह तर्बूज ही है याँ यह नहीं, लेकिन है यह तर्बूज? यह पहले आता था अभी उसमें माधरी सोरम करके बहुत सारी ब्राइटी आ गई है लेकिन ये पहले आता था ये प्योर देशी होता था अभी हाइब्रिड का सारा कुछ चल रहा है और ये बहुत ही अच्छा पॉस्टिक और सुरच्छित था क्योंकि इसके डेने में कोई छेचान नहीं था चलिए आपको काड के दिखाते हैं तो इसको पहले साइड में देखिए चाकु लगाते इसका काफी मोटा शिकला होता है और ये तरबूर पहले बहुत आते थे अभी ये नहीं आ रहे हैं ये आज कहीं मिल गया मुझे लंगा जी के एकड़म किनारे पे मिला हुआ था ये तो मैंने कहा अपने फ्रेंड के लिए ये ले चलते हैं दिखाने के लिए कम से कम देख लेंगे कि लोग कैसा है ये देखिए इतने बड़े बड़े इसमें बीज होते हैं या आप सोच नहीं सकते ये देखिए इतने बड़े बड़े बीज हैं इसमें और ये है तरबूर आप देख लीजिए यह तर्बूज ही है लेकिन आप लोगों ने इसको देखा नहीं होगा इसलिए हमने का यह दिखा देते हैं आप सबको यह देखिए यह तर्बूज है बहुत बड़ा-बड़ा साइज होता था मतलब एक-एक तर्बूज का वेट 30 केजी 40 केजी 50 केजी त तक नहीं मिला वच्पन मैंने देखा तो उसके बाद नहीं मिला तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए इसको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रू बताईए वीडियो पसंदार लाइक के लिए चैनल पर नहीं सब्सक्राइब दूरू कर लिजिएगा मिलते किसे अन वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन बंदे मातरम